हेलो फ्रेंड्स, आज मैं ये जाली वाला डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये आप शॉल में, स्टॉल में या फिर जैकेट वगैरह में बच्चों की टॉप अगर बना रहे हैं, टॉप में किसी में भी डाल सकते हैं इस डिज़ाइन को। ये इस तरीके से जाली का पूरा पैटर्न है, ये ऐसा दिखता है ये, और बहुत आसान है बनाना। केवल चार रो का ये डिज़ाइन है। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बनेगा ये। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको छः के मल्टीपल में फंदे डालने हैं। सिक्स के मल्टीपल में आप फंदे डालेंगे, इसमें मतलब कि छः छः फंदे प्लस करते हुए जाएंगे। छः फंदों की ये बिनाई है तो छः छः फंदे प्लस करते हुए जाएंगे तो ये बिल्कुल फिट बैठ जाएगा। और दो फंदे हम अपने दोनों तरफ की एज के लिए एक्स्ट्रा ले लेंगे तो ये डिज़ाइन बिल्कुल फिट बैठेगा। ये हमारी फर्स्ट रो है, सीधी तरफ से राइट साइड है, तो एक फंदा हमने स्लिप करना है। ये एक फंदा स्लिप करा, उसके बाद धागे को आगे करेंगे, जाली आएगी यहाँ पर, और इन तीन फंदों को पीछे की तरफ से देखिए ये ऐसे, ये तीन फंदे एक साथ लेने हैं और इनको पीछे की तरफ से एक साथ सीधा बिनना है। धागा आगे रहेगा और हमें पीछे की तरफ से इन्हें ऐसे सीधा बिनना है। इसके बाद इसे निकाल देंगे। फिर से हम धागा आगे करेंगे, जाली आएगी दोबारा से, और तीन फंदे हम सीधे बिनेंगे। एक, दो, तीन। ये इन्हीं छह फंदों का हमारा पैटर्न है। ये एज स्टिच है। ये तीन फंदों का एक करा तो हमारे ये दो फंदे घट गए, तो हमने ये दो जालियों से इसे पूरा कर लिया। उसके बाद तीन फंदे हमने सीधे बिने। फिर से अब हमारा पैटर्न रिपीट होगा, तो धागा आगे करेंगे, जाली आएगी, जाली से पैटर्न स्टार्ट हो रहा है ये, तो धागा आगे करा, जाली आएगी, और इन तीन फंदों को पीछे से हम ऐसे करके एक साथ सीधा बिन लेंगे। फिर धागे को आगे करेंगे, जाली आएगी और तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। फिर से पैटर्न रिपीट होगा, तो धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और इन तीन फंदों को पीछे से एक साथ लेके सीधा बिन लेंगे। फिर धागे को आगे करेंगे, जाली आएगी और तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। लास्ट की एज स्टिच है, इसको भी हम सीधा बिन लेंगे। अब सेकेंड रो है, रॉन्ग साइड है, इसको हम पूरा उल्टा बिनते हुए कंप्लीट करेंगे। इसमें कुछ नहीं करना है हमें, सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बिन लेंगे। देखिए ये जाली वाला फंदा है, इसको भी हम इस तरीके से उल्टा बिन लेंगे इसे। फिर ये जाली वाला फंदा है, इसको भी उल्टा। ये पूरी रो हम उल्टा बिनते हुए कंप्लीट करेंगे।
अब हम अपनी थर्ड रो में हैं, सीधी तरफ है हमारी। ये तो एज स्टिच है एक, तो इसको हमने ऐसे ही निकाल लिया। इसके बाद देखिए यहाँ पर हमने तीन फंदों का एक करा था, तो अब इन तीन फंदों को हमें सीधा बिनना है। तो एक एज स्टिच निकालने के बाद पैटर्न यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो तीन फंदे सीधे बिनेंगे हम। ये तीन फंदे सीधे बिने। अब ये जो तीन फंदे हमने सीधे बिने थे, यहाँ पे तीन फंदों का एक होगा, तो धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और इन तीन फंदों को पीछे से एक साथ सीधा बिन लेंगे। फिर धागा आगे करेंगे, जाली आएगी। अब ये पैटर्न यहीं तक था, ये पहले हमारा पैटर्न जाली से स्टार्ट हुआ था और अब हमारा पैटर्न जाली पे ख़त्म हो रहा है। फिर से पैटर्न रिपीट होगा, तो तीन फंदे आगे के सीधे, एक दो तीन, धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और इन तीन फंदों को पीछे से एक कर लेंगे। फिर इसके बाद धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और एक दो तीन फंदे सीधे बिने। फिर धागा आगे करेंगे, जाली आएगी और इन तीन फंदों को पीछे से एक करा। फिर से धागे को आगे करेंगे, जाली आएगी और एक फंदा हम सीधा बिनेंगे। तो है रॉन्ग साइड है, इसमें हम सारे फंदे उल्टे बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। देखिए जाली वाला फंदा है, इसको भी उल्टा बिनेंगे और ये सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बिन लेंगे। ये एक बार हमारा पैटर्न बन गया है, ये देखिए ऐसे जालियाँ आएंगी इसमें और ये एक बार पैटर्न बन गया है। अब इन्हीं चारों को हमें आगे रिपीट करना है। फिर से अब हमारे ये तीन फंदे एक साथ सीधे बिनेंगे और इन तीन फंदों को हम सीधा बिनेंगे। फिर ये तीन फंदे एक साथ बिनेंगे। इस तरीके से ये आगे बढ़ता जाएगा पैटर्न। जब आप इसको आगे बढ़ाएंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, ऐसे दिखेगा ये जब आप इसको बढ़ाते जाएंगे आगे। Thank you.